छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया छोटे छोटे।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
छोटो सो मेरो मदन गोपाल, छोटो सो मेरो मदन।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
आगे आगे गैया पीछे पीछे ग्वाल,
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
बीच में मेरो मदन गोपाल।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
कारी कारी गैया गोरे गोरे ग्वाल।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।
छोटो सो मेरो मदन गोपाल, छोटो सो मेरो।
बहनों और भाइयों, गौशाला की गाड़ी आपके घर के आगे आई है। आप गौ माता की सेवा के लिए हरा चारा, रोटी, आटा देकर पुण्य के भागी बनिए। और इस गाड़ी पर एक दान पात्र भी लगा है। आप गौ माता की सेवा के लिए नगद रुपया पैसा भी दे सकते हैं। आपका दिया हुआ नगद रुपया पैसा गौ माता की सेवा पर खर्च किया जाएगा। आप अपनी श्रद्धा के मुताबिक गाय की सेवा करके किसी भी प्रकार का दान सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी न घट्यो न नीर, दान दिए धन न घटे, कह गए भक्त कबीर। दान देने से कभी धन नहीं घटता, बल्कि कमाई में बरकत होती है। गौशाला की गाड़ी आपके घर द्वार पर आई है। आप गौ माता के लिए यथाशक्ति दान और सहयोग देकर पुण्य के भागी बनिए। हरा चारा, रोटी, आटा या फिर किसी भी तरह का गौ माता के खाने योग्य सामान या नगद रुपया पैसा देकर पुण्य के भागी बनिए। प्यार से कहिए, जय गौ माता, जय गौ माता, जय गौ माता।